जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं checking Account के विषय में। इस वीडियो में हम इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझेंगे कि आखिर ये checking Account kya hota Hai, checking Account में आपको क्या बेनिफिट्स, क्या सर्विसेज मिलती हैं, ये सभी तरह की जानकारियां इस checking Account के विषय में आज हम समझेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो checking Account है ये एक तरह का एक बैंक अकाउंट होता है। जैसे आज हम सभी सेविंग अकाउंट का यूज करते हैं, करंट अकाउंट का यूज करते हैं, सैलरी अकाउंट का यूज करते हैं, वैसे ही ये भी एक तरह का एक बैंक खाता होता है और इसका नाम है checking Account, या इसको आप चेकिंग खाता भी कह सकते हैं। दोस्तों ये जो checking Account होता है इसमें वो सभी सुविधाएं आपको मिलती हैं जो एक आम बैंक खाते में आपको दी जाती हैं। जैसे इस checking Account में आपको मनी विड्रॉल और डिपॉजिट, यानी कि इसमें आप पैसे जमा करा सकते हैं, इसमें आप पैसे को निकाल सकते हैं। इसके अलावा आपको इसमें एक डेबिट कार्ड मिलता है, उस डेबिट कार्ड के जरिए आप एटीएम से पैसा निकाल सकते हैं, उस डेबिट कार्ड को स्वाइप करके आप कोई भी पेमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें आपको बैलेंस चेक करना, स्टेटमेंट निकालना, ये सारी सुविधाएं भी इसके साथ आपको मिलती हैं। दोस्तों ये जो checking Account है इसको ओपन कराने का जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि आपके जो रेगुलर बेसिस पर खर्चे होते हैं, यानी कि डेली बेसिस पर आपके जो भी एक्सपेंसेस होते हैं, उनको, उनके लिए जो पेमेंट्स होती हैं उनको फ्रीक्वेंटली किया जा सके। आमतौर पर बैंक अकाउंट्स में जब आप पैसे जमा करते हैं तो यूपीआई से पहले आपको जब बैंक अकाउंट से पैसा निकालना होता था तो उसमें कई सारे प्रोसेस आपको पूरा फॉलो करना होता था, तब जाके आपके हाथ में पैसा आता था। लेकिन इस checking Account को इसीलिए ला गया, लाया गया ताकि जो डेली बेसिस की पेमेंट्स हैं उनके लिए जो पैसे की रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको आसानी से और एक फास्ट तरीके से बैंक खाते से निकाल कर उन पेमेंट्स को किया जा सके, और इसीलिए यहाँ पर इस checking Account को लाया गया था। दोस्तों ये जो checking Account होता है इसमें आपको अनलिमिटेड कैश विड्रॉल और डिपॉजिट लिमिट्स मिलती हैं जो कि आपको हेल्प करती हैं कि आपके कोई भी वहां पर आपको चार्ज नहीं पे करना होता। जैसे नॉर्मली जब आप इंडिया में कोई बैंक खाता खुलवाते हैं तो सेविंग अकाउंट में आपको लिमिट्स दी जाती हैं कि आप एटीएम से महीने में चार से पांच बार पैसा निकाल सकते हैं, तो इसके अलावा आप निकालते हैं तो आपको चार्ज देना होता है। लेकिन ऐसे ये जो checking Account है इसमें ऐसा कोई भी यहाँ पर चार्जेस नहीं थे, इसमें आप अनलिमिटेड टाइम्स अपने पैसे को जमा करा सकते थे और उसको आप विड्रॉल कर सकते थे। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।